करना चाहते हैं अब, हम लोगों ने T1 plus T two देख लिया and T1 minus T two देख लिया, ठीक है। इसमें ऐसा कर, तो यहाँ पे हमने T1 one into T two निकाल लिया और मैंने ये देखा कि ये किस पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ये y पे डिपेंड नहीं कर रहा है। जैसे हम यहाँ देखो T1 one into T two निकालेंगे हम लोग तो क्या आना चाहिए, maximum height two into maximum height कितना था, 32.4, क्या
Yes sir.
32.4 metre, और डिवाइडेड बाय, मीटर को हटाते हैं, 32.4 डिवाइड बाय 9.8, इसको कैलकुलेट करो कितना आ रहा है, two into thirty two point four divided by nine point eight, ये देखो तो 6.612 आ रहा है क्या, 6.612 आ रहा है। अगर मैं दोनों टाइम को मल्टीप्लाई कर दूं जो कि सेम टाइम है, 2.57 इंटू टू पॉइंट फाइव सेवन, तो यही आना चाहिए। देखो तो मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, 2.57 इंटू टू पॉइंट फाइव सेवन, वो यही आएगा 6.6, ठीक है क्या, ये भी 6.6 ही आएगा। बात समझ में आ गया सबको? तो बेसिकली एक टाइम देगा, उसके करस्पॉन्डिंग दूसरा टाइम तुम लोगों से पूछेगा, या तो y दे देगा या फिर u दे देगा। अगर u दे देगा तो हम लोग सम ऑफ रूट्स यूज करेंगे, और अगर y दे देगा तो हम लोग प्रोडक्ट ऑफ रूट्स यूज करेंगे। क्लियर है? चलो,
Yes sir.
और अगर डिफरेंस ऑफ रूट्स पूछेगा तुमसे कितने देर तक ऊपर रहा इस हाइट से, तुमको दोनों ही चीज देना पड़ेगा, ठीक है। अगर मान लो T one minus T two पूछ दिया, ठीक है, T one minus T two पूछ दिया, mod of T one minus T two, तो इनको दोनों ही चीज देना पड़ेगा। ये, ये क्या है T one minus T two, ये है कि किस हाइट के ऊपर रहा है ये कितने देर तक, मतलब वाई हाइट के ऊपर कितने देर तक रहा है, तो इसके करस्पॉन्डिंग दो टाइम आएगा, एक हाइट के करस्पॉन्डिंग T one and T two, और इनका डिफरेंस ले लेंगे तो डिफरेंस क्या हो जाएगा, किस हाइट किस टाइम तक ये रहा है वाई हाइट के ऊपर। एंड ये क्या होता है, रूट डी बाई ए होता है, मॉड ऑफ ए होता है। और इसको मैंने कैलकुलेट किया था लास्ट क्लास में, तो ये क्या था, four U square divide by G square minus eight Y by G था ये, ठीक है, एट वाई बाई जी था। तो इसमें वाई और यू दोनों देगा तुमको, तब हम लोग निकाल सकते हैं कि कितने टाइम तक ऊपर रहा। क्लियर है बात? ठीक है, चलो तो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
Yes sir.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आसान है बट इसको इंटरेस्टिंग बनाएंगे, ठीक है। लिखना question, a bus start from, a bus starts, bus starts from rest, bus start from rest with an acceleration, with an with an acceleration of 1 meter per second square. Full stop. A man, a man who is, a man who is 48 meter behind, behind the bus, behind the bus starts with, starts with a uniform velocity, uniform velocity, uniform velocity of 10 meter per second. Full stop. The minimum time, the minimum time which the man will, which the man will catch the bus is, catch the bus is, first option 12 second, second option 8 second, third option 4 second and last option 2 second. करो इसको, इसको नोट करो जल्दी से। इसमें क्या है कि एक आ-, एक बस है, ठीक है, और एक यहाँ पे आदमी है। ये इनिशियली कितना दूर खड़ा था इस बस से? 48 मीटर दूर खड़ा था क्या? ये पीछे था ये? यस और नो? ये 48 मीटर इस बस से पीछे था, यही है, है ना? बोलो यस और नो, ठीक है। और ये भागना स्टार्ट किया कितना स्पीड से? 10 मीटर पर सेकेंड से भागना स्टार्ट किया। कांस्टेंट स्पीड से भाग रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से, है ना, यूनिफॉर्म वेलोसिटी बोल रहा है, 10 मीटर पर सेकेंड से भाग रहा है। और ये बस इनिशियली रेस्ट में था और ये इसका एक्सेलरेशन कितना था? ये acceleration is equal to 1 metre per second square से एक्सेलरेट होना स्टार्ट किया, धीरे धीरे इसका वेलोसिटी बढ़ेगा, ठीक है। अब ये आदमी इस बस को कितने देर में पकड़ लेगा ये पूछ रहा है। ये मिनिमम टाइम कि, कितना मिनिमम टाइम होगा उस टाइम में इस बस को पकड़ लेगा, ठीक है। मान लेते हैं एट टाइम टी इस बस को इसने पकड़ लिया, एट टाइम टी इस बस को इसने पकड़ लिया। सपोज यहाँ ये बस था, ठीक है, और ये आदमी यहाँ पे आ गया, इस बस को इसने पकड़ लिया कितने टाइम पे? एट टाइम टी, यही टाइम निकालने के लिए बोल रहा है। तो ये जो डिस्टेंस हो जाएगा, ये रेड वाला टोटल डिस्टेंस बताना कितना हो जाएगा, ये रेड वाला टोटल डिस्टेंस, इसको मैं टेन इंटू टी लिख दूं क्या? टेन मीटर पर सेकेंड से कॉन्स्टेंटली चल रहा है तो कितना डिस्टेंस चलेगा ये टी टाइम में, टेन इंटू टी, यस और नो?
Yes.
ठीक है। अच्छा, ये वाला टाइम, ये वाला डिस्टेंस बताना कितना होगा, ये ग्रीन वाला, ये तो एक्सेलरेट कर रहा है तो क्या हो जाएगा distance x is equal to U T plus half A T square, क्या है ना, u zero है, then this term will become zero, so this is half A T square, half into acceleration is one into t square, this is t square by two, यानी कि ग्रीन वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। यानी कि क्या मैं इस फिगर से ऐसा लिख सकता हूं, forty eight, forty eight plus t square by two is equal to ten t, yes और नो? रेड वाला distance is equal to black वाला डिस्टेंस प्लस ग्रीन वाला डिस्टेंस, कोई दिक्कत?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, अब यहां से देखो तो टू से मल्टीप्लाई मैं कर देता हूं इसमें, तो क्या हो जाएगा, forty eight into two is ninety six, क्या ninety six plus t square minus sorry is equal to twenty t, ठीक है।
No sir.
यानी कि हमारे पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया ये बन गया t square minus twenty t plus ninety six is equal to zero. ये मेरे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो टी क्या आ जाएगा, माइनस बी, यानी कि minus of minus twenty plus minus square root of d, this is b square minus four A C, that is twenty square minus four into a, a is one into c is ninety six divided by two a, two into a is one. इसको कैलकुलेट करेंगे हम लोग तो क्या आ जाएगा, twenty minus minus plus that is twenty plus minus square root of, ये आता है square root of twenty square, twenty square minus four into ninety six, minus four into ninety six, ये सिक्सटीन आएगा, स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन आ जाएगा ये, तो इस will be four divide by two, यानी कि दो वैल्यू आ जाएगा यहाँ से, क्या क्या आ जाएगा, ट्वेल्व एंड एट, क्या ट्वेल्व कॉमा एट, यस और नो, तो ये दो वैल्यू आ गया।
Yes.
तो ये इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि मिनिमम टाइम बताना है, तो मिनिमम टाइम क्या है इसमें, एट है, तो मैं एट टिक कर दूंगा, क्लियर है। लेकिन ये जो ट्वेल्व आ रहा है, ये जो सॉल्यूशन ट्वेल्व आ रहा है, ये किसके क्रॉसपॉन्डिंग आ रहा है ट्वेल्व, इस बात को जानना बहुत जरूरी है कि ट्वेल्व क्यों आ रहा है।
एक्चुअली ऐसा होगा कि ये 10 मीटर पर सेकेंड से जब भागना स्टार्ट किया तो at t is equal to eight पे इस बस को पकड़ लेगा और इस बस से ये आगे निकल जाएगा। बस को पकड़ लेगा, अगर बस पे नहीं बैठा और दौड़ता रह गया ये, तो ये बस से आगे निकल जाएगा, ठीक है। ये बस से कहाँ निकल जाएगा, ये आगे निकल जाएगा। उसी टाइम में जैसे ही आगे निकलेगा तो ये बस क्या हो रहा है, एक्सेलरेट हो रहा है, इसका स्पीड तो बढ़ता जा रहा है, है ना। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि ये बस इसको पकड़ लेगा दोबारा से। क्या करेगा, ये बस इसको पकड़ेगा और वो टाइम कितना होगा, अभी आदमी ने इसको पकड़ा है इस बस को और आगे निकल गया आदमी, अब ये बस इसको पकड़ लेगा और वो टाइम क्या होगा, ये एट एट सेकेंड है ये, ठीक है, और ये टाइम हो जाएगा ट्वेल्व सेकेंड पे इसको बस दोबारा पकड़ लेगा, ठीक है, और उसके बाद बस इसको ओवरशूट कर देगा, ये हमेशा के लिए इससे दूर चला जाएगा और अब ये इसको कभी नहीं पकड़ सकता है। बात समझ में आया? कोई दिक्कत है क्या?
Yes sir.
है ना? तो ये कोई दिक्कत नहीं इसमें।
No sir.
तो ये बस इसको दोबारा अब इस बस को नहीं पकड़ सकता है। तुमसे ये अब पूछ सकता है कि बताओ 12 सेकेंड पे तो बस ने इसको पकड़ तो लिया, अब ये अपनी स्पीड को कितना से बढ़ा दे कि दोबारा इस बस को पकड़ ले। ऐसा पूछ सकता है तुमसे क्वेश्चन ये कि अब इस बस का स्पीड कितना से हम बढ़ा दे कि दोबारा इस बस को फिर से वो पकड़ ले और ऐसा पकड़े कि वो फिर से मतलब मतलब वो जस्ट पकड़ ले बस को। जस्ट पकड़ने का मतलब ये है कि जैसे मैं इसको नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तुमसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि वेलोसिटी कितना से हम बढ़ाएं कि बस को फिर से ये पकड़ ले, ठीक है। और उसके लिए तुमको मिनिमम टाइम भी दे देगा वो कि मान लो कि एट सेकेंड में बस को पकड़ना है हमको फिर से दोबारा, मतलब कि ट्वेंटी सेकेंड में बस को पकड़ना है, तो बताओ कितना वेलोसिटी इसका कर दें आप, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, इसी क्वेश्चन में तुमसे ये पूछा जा सकता है कि बताओ ये आदमी बस से कितने देर तक, कितने देर तक ये आगे रहा। ये कैसे बताओगे? ये आदमी ये बस से कितने देर तक आगे रहा? यहां से यहां तक आगे रहा है क्या? यहां से लेके यहां तक, उसके बाद तो बस आगे चला गया है ना। T is equal to eight पे ये बस को पकड़ा और ये आगे चला गया t is equal to twelve तक, ठीक है। तो t is equal to eight से ट्वेल्व तक क्या ये बस से आगे रहा है ये आदमी, है ना? यानी कि चार सेकेंड तक आगे रहा है क्या ये, है ना?
Yes sir.
ये चार सेकेंड तक बस से आगे रहा है।
Yes
तो इस तरह का क्वेश्चन तुमसे पूछा जा सकता है, यानी कि टाइम का डिफरेंस है क्या, T one minus T two है क्या ये मॉड, है ना। तो अगर इस तरह तुमसे
Yes sir.
yes sir.
Question पूछे कि बताओ कि कितना देर तक आदमी बस से आगे रहा है, तो क्या मैं root D A, root D by A निकाल दूंगा, root D by mod A निकाल दूंगा क्या? यस और नो? निकालो तो इसमें root D by mod A कितना आ रहा है, फोर आ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
फोर आना चाहिए, निकालो तो जल्दी से कितना आ रहा है ये।
रूट डी तो कितना आ रहा है? रूट डी तो अंडर रूट सिक्सटीन सिक्सटीन आ रहा है क्या root d? And by a is one, तो फोर ही आ रहा है ये, है ना? तो ये फोर सेकेंड तक आगे रहेगा, ठीक है?
Yes sir.
तो रूट डी बाई ए जल्दी से कैलकुलेट कर देंगे और ये पता चल जाएगा कि ये इतने टाइम तक इस बस से आगे रहेगा। क्लियर है सबको? अच्छा, इस क्वेश्चन में ऐसा भी पूछा जा सकता है कि बताओ कि ये आदमी इस बस को जस्ट पकड़ ले, इतना स्पीड बताओ इसका, इसका यू तुमसे पूछ देगा कि ये आदमी जस्ट इस बस को पकड़ ले, ठीक है? ये ऐसा ना हो कि इस, इसमें क्या है 10 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी ज्यादा है, इसलिए क्या हो रहा है कि इसको ओवरशूट कर दे रहा है, फिर से बस इसको पकड़ रहा है, ऐसा सिचुएशन नहीं है। इसका मिनिमम वेलोसिटी बताओ जिस जो जिस वेलोसिटी से ये जस्ट बस को पकड़ ले, ठीक है? अगर ये बस को नहीं पकड़ पाया, जैसे मैं बस के पास पहुंचा और बस पे नहीं चढ़ पाया, तो फिर ये बस को दोबारा नहीं पकड़ पाएगा। यानी कि इसके लिए T1 और T2 दोनों बराबर होने चाहिए क्या? यस और नो? जैसे मान लो हम किसी बस के पीछे भाग, ट्रेन है, ट्रेन पे हमको बैठना है, ट्रेन में तो बहुत सीटें, चलो बस ले लेते हैं, बस के पीछे हम भाग रहे थे, ठीक है, बस को हम बहुत तेजी से भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, बस को जैसे ही हम पकड़े कि हम बस पे बैठ नहीं पाए, बस मेरे सामने तो आया लेकिन बैठ नहीं पाया और बस आगे निकल गया। इसका क्या मतलब है कि तुमने बस को कितने देर तक बस से तुम आगे रहे, जीरो टाइम तक आगे रहे बस से?
Yes sir.
Yes और नो? जीरो टाइम तक बस से आगे रहे, यानी कि T1 one minus T two zero हो गया क्या उस केस में? इसका मतलब क्या हो गया, T1 और T2 दोनों बराबर हो गए क्या?
Yes sir.
Yes और नो? अगर T1 T2 दोनों बराबर होते हैं तो D हमारा क्या होता है, रूट्स अगर इक्वल होते हैं तो D zero होता है क्या? यस और नो?
Yes sir.
D zero होता है। तो अगर D को जीरो कर देंगे, ये जो वेलोसिटी हमको टेन, टेन दे रखा था, इस वेलोसिटी को हम क्या करते हैं, रेड कर देते हैं यहाँ पे रेड से, ठीक है। इसको मैं क्या कर दूंगा, u कर दूंगा, ये मिनिमम वेलोसिटी निकालना है हमको। और फिर यहाँ से d को जीरो कर देंगे, अगर हम d को जीरो कर देंगे तो मेरा ये u मिल जाएगा क्या? क्लियर है? एक इक्वेशन मिल जाएगा हमको, एक अननोन है u, तो यहाँ से तुम u निकाल सकते हो। और वो u किसके करस्पॉन्डिंग होगा, वो u होगा कि जस्ट वो बस को पकड़ सके। बात समझ में आ गया सबको? उस u को भी Calculate करेंगे, इसको पहले तुम लोग नोट कर लेना।
Yes sir.
मैं क्या कर रहा हूं कि ये जो वेलोसिटी है आदमी का, वो मिनिमम वेलोसिटी हमको निकालना है सच that ये जस्ट बस को टच करे, ठीक है, और बस इसको पकड़ में ना आए, बट ये बस के पास पहुंचे तो, लेकिन बस इसको, बस को ये पकड़ नहीं पाया है, ठीक है। वो वेलोसिटी हमको निकालना है, इसको मैंने u लिख दिया, u मान लिया वेलोसिटी, तो ये क्या हो जाएगा, u into T क्या, ये डिस्टेंस, यस और नो, ये u into T हो जाएगा। अब इसके लिए ऐसा इक्वेशन लिख सकते हैं हम, अच्छा इसको तो वही रहने देंगे हम लोग, ये डिस्टेंस कितना है, T square by two था क्या? ये टी स्क्वायर टू डिस्टेंस था ये वाला, ठीक है। Then 48 plus 48 plus t square by 2, this is equal to u into t. This implies that, this implies that 96 plus t square is equal to 2ut. This implies that t square minus 2ut minus plus 96 is equal to 0. और u minimum निकालना है, जिसके चलते ये जस्ट इसको पकड़े, ठीक है, जस्ट इसको पकड़े तो यहाँ क्या हो जाएगा, d is equal to 0 हो जाएगा, क्योंकि दोनों रूट्स क्यों क्या होने चाहिए, t1 and t2 equal होने चाहिए उसके लिए, और t1 t2 equal होगा तो d 0 होगा, एंड d 0 होगा, this implies b square that is 2u whole square b square minus 4 into a into 96, this will be 0. तो यहाँ से u square क्या हो जाएगा, 2u square, 2u whole square is equal to 4 into 96, ठीक है। So u is equal to square root of 4 into 96 divide by 2, ये कितना आ जाएगा देखो तो, square root of 4 into 96 divide by 2, this will be 9.79, this will be 9.79 meter per second. अगर 9.79 मीटर पर सेकेंड से भागेगा कांस्टेंट स्पीड से तो ये बस को जस्ट पकड़ेगा और ये दोबारा फिर बस इसको नहीं पकड़ेगा, ठीक है। यानी कि मैं बोल सकता हूं कि ये आदमी बस से जरा भी टाइम के लिए आगे नहीं रहा, है ना। अगर तुमसे पूछे कि आदमी बस से कितने टाइम से आगे रहेगा अगर ये वेलोसिटी 9.79 है, तो लोग आंसर क्या करेंगे, 0। यस और नो बोलो, क्या हुआ, समझ में आया बात?
Yes sir.
ठीक है, तो इस तरह क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसको भी नोट मत करना, जो मैंने लिखाया है कर लियो कोई बात नहीं, बट इसको नोट मत करो, एक क्वेश्चन ही लिख लो इसके ऊपर, ठीक है। क्या एक क्वेश्चन लिखना, नेक्स्ट लिखना, two bikes A and B, two bikes, two bikes A and B, A and B start from a point, start from a, from a point, from a point, full stop. A moves, A moves, A moves with uniform speed, with uniform speed, A moves with uniform speed 40 meter per second and B start, and B starts.
B starts from rest, from rest. A constant speed से मूव कर रहा है और B क्या है, start from, start from rest at t is equal to 0, rest at t is equal to, B start from rest with एक सेकंड रुकना, रुकना एक second, B start from rest, B start from rest with uniform acceleration, with uniform, uniform acceleration 2 meter per second square. ठीक है, ठीक है, full stop. If B start, if B starts at t is equal to 0, B starts at t is equal to 0, and A start, and A start, start, A start from the same point, A start from the same point, from the same point, from the same point at t is equal to 10 second, at t is equal to 10 second, then the time interval, then the time interval, then the time interval during the journey, during the journey, during the journey in which, in, in which A was ahead of B, in which A was ahead, मतलब आगे, ahead of B, of B is first option number 1 0, option number 2 1, option number C 2 and option number D 3। ठीक है, कितने सेकेंड तक, सेकेंड में सर तुमको ये बताना है। ठीक है, ये तुम्हारा होमवर्क है, ट्राई करना। ये लास्ट क्वेश्चन पे ही बेस्ट क्वेश्चन है। ठीक है, क्या क्लियर है?
Yes, sir.
Yes sir.
चलो, किसी को कोई डाउट है यहाँ तक?
Sir.